Welcome to my YouTube channel GK with Keerti. So guys, आज के इस वीडियो में हम सीरीज़ 14 पढ़ेंगे, 14वें नंबर की सीरीज़। यहाँ पर बहुत ही इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और जीके के क्वेश्चन है। सो I hope आपको ये क्वेश्चन एग्जाम में हेल्पफुल रहे। तो आज हम जो भी 1 सितंबर सुबह से लेके अभी इवनिंग रात तक जितनी भी घटनाएं घटी हैं वो सभी चीज़ें इस वीडियो में as a MCQ as a question present करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो एंड तक जरूर बने रहना। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि जब भी वीडियो पब्लिश करूँ आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिले और आप लोग वीडियोस को देख सकें। तो यहाँ पे गाइस जो मैंने क्वेश्चन रखे हुए हैं ये आपके नर्सिंग एग्जाम के साथ साथ अलग जो एग्जाम्स होते हैं कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स उसमें भी हेल्पफुल रहेंगे। तो आप लोग सभी लोग इस वीडियो को देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन नंबर फर्स्ट देखेंगे। When did the Gujarat government announce the launch of sea plane service in Gujarat? Gujarat सरकार ने अभी रिसेंट में ही घोषणा की है कि गुजरात में सी प्लेन सेवा शुरू की जाएगी। तो ये कब से शुरू होनी है? ऑप्शन है यहाँ पर 1 सितंबर 2020, 15 सितंबर 2020, 30 सितंबर 2020, डी है यहाँ पर 31 अक्टूबर 2020। सी प्लेन सर्विस समुद्र में फ्लाइट चलाने की सर्विस है जो स्टार्ट करने जा रहा है गुजरात। तो ये कब से स्टार्ट होना है? तो ये होना है 31 अक्टूबर 2020 से। 31 अक्टूबर 2020 से है जो गुजरात की गवर्नमेंट ने ऑफिशियली अनाउंस किया है, इनॉग्रेशन किया है कि first ever sea plane service start होगी गुजरात में 31 अक्टूबर 2020 से। 31 अक्टूबर इतनी खास डेट क्यों रखी है? क्योंकि इस दिन बर्थ एनिवर्सरी है किसकी? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। तो गुजरात की बात की जा रही है यहाँ पर। तो गुजरात से एक क्वेश्चन और बनता है, यूनिटी ऑफ स्टैचू, जो वल्लभ भाई पटेल की जो बहुत बड़ी मूर्ति बनी हुई है वो कहाँ पर है? गुजरात में ही बनी हुई है। तो दो पॉइंट आपको याद रखना हो सकता है आपको एग्जाम में आ जाए। तो दूसरा तो यह है कि गुजरात में first ever sea plane start किया जा जाना है 31 अक्टूबर 2020 से, और इसी दिन क्यों स्टार्ट होना है? क्योंकि इस दिन सरदार वल्लभ भाई पटेल की बर्थ एनिवर्सरी है। Next is which state government recently launch ro ro train service? हाल ही में किस राज्य सरकार ने घोषणा की है कि रो रो ट्रेन सेवा की शुरुआत की जाएगी? ऑप्शन है यहाँ पर महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु और मध्य प्रदेश। तो रो रो ट्रेन सर्विस, ये रो रो ट्रेन सर्विस क्या है? इसमें एक तरीके के ट्रक्स हैं और जो बड़े व्हीकल्स हैं उनकी जो सर्विस है जो स्टार्ट की जानी है। तो ro ro train service start कहाँ पर होनी है? कर्नाटक में।
कर्नाटक में है इस तरीके से जो रोरो ट्रेन में क्या होगा, ओपन फ्लैट वैगन रहेंगे जिस पर जो भी लॉरीज ट्रक्स हैं उनको लोड करके दूसरी जगह भेजा जा सकता है। और इनमें क्या रहेंगे, लॉरीज जाएंगी जो रोरो ट्रेन के थ्रू, इसमें ड्राइवर और क्लीनर हैं जो व्हीकल्स में बैठ के जा सकते हैं। इस तरीके से रोरो ट्रेन की शुरुआत कहाँ पर होनी है, कर्नाटक में। Next is which company was made an official partner by BCCI from IPL 2020 to IPL 2022। तो IPL के लिए जो BCCI ने अनाउंसमेंट किया है कि कौन सी कंपनी है जो पार्टनर रहेगी BCCI की IPL 2020 से IPL 2022 तक, वो रहेगी अनअकैडमी। जो एडुटेक फर्म अनअकैडमी कंपनी है वो ऑफिशियल IPL partner रहेगी 2022 तक। BCCI के साथ में ऑफिशियल पार्टनर कौन रहेगा IPL के लिए 2022 तक, अनअकैडमी। ये अनअकैडमी बेंगलुरु बेस्ड एक एडुटेक फर्म कंपनी है जो ऑफिशियल पार्टनर बनेगी इंडियन प्रीमियर लीग की तीन सीजन के लिए 2020, 21 और 22। और ये अनाउंसमेंट BCCI ने सैटरडे को ही किया है। Next is recently former president of India Pranab Mukherjee was passed away, which number was the president. तो अभी हाल ही में प्रणब मुखर्जी का निधन हुआ है, वो हमारे इंडिया के पूर्व प्रेसिडेंट रह चुके हैं, राष्ट्रपति रह चुके हैं। वो कौन से नंबर के राष्ट्रपति थे इंडिया के, 12th number के, 13th number के, 14th number के या फिर 15th number के। तो प्रणब मुखर्जी है इंडिया के 13वें नंबर के राष्ट्रपति थे जिनका अभी रिसेंट में निधन हो गया है 85 इयर्स की एज में। तो यहाँ पर जो प्रेसिडेंट बने थे तभी 2012 से 2017 तक है जो भारत के राष्ट्रपति रह चुके हैं। तो आपके लिए याद रखना है कि प्रणब मुखर्जी भारत के 13वें नंबर के राष्ट्रपति थे जिनका कार्यकाल 2012 से 2017 तक रहा है और इनकी डेथ है जो अभी रिसेंट में 31 अगस्त 2020 को हो गई है। Next is what was the India's GDP in the first quarter released by the National Statistical Office. तो नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस के हिसाब से जो क्वार्टर फर्स्ट का जीडीपी शो की गई है तो इंडिया की जीडीपी क्या रही, ऐसा पहली बार हुआ है कि इंडिया की जीडीपी माइनस में चली गई है, 23.9%, माइनस 23.9% है जो इसमें एग्रीकल्चर सेक्टर को छोड़ के, क्योंकि एग्रीकल्चर सेक्टर को I think GDP में है जो कैलकुलेट नहीं किया गया है, तो जीडीपी में है जो सबसे कम जीडीपी रही है इंडिया की माइनस 23.9%। यूके की माइनस 20.4 थी। सभी जगह की जीडीपी गिरी है बट इंडिया की जीडीपी है जो सबसे बुरे तरीके से गिरी है, माइनस में आ गई है। चाइना की इवन प्लस में ही है, माइनस में तो नहीं गई है। इंडिया की जीडीपी है जो माइनस 23.9% है। अप्रैल, मई और जून जो फर्स्ट क्वार्टर का रिजल्ट आया है अप्रैल, मई, जून का, उसमें इंडिया की जीडीपी माइनस 23.9% हो गई है।
Next is who has become the first female IPS officer to be appointed as CRPF Inspector General in terror hit Srinagar? तो ऐसा पहली बार हुआ है कि पहली फीमेल आईपीएस ऑफिसर को अपॉइंट किया गया है as a IG inspector general के रूप में सीआरपीएफ में टेरर हिट श्रीनगर एरिया में। वो कौन है? ऑप्शन है शिवानी आहूजा, श्रेया आर्या, अनीता झा या फिर चारू सिन्हा। जो यहाँ पर इमेज दी हुई है किसकी है? ये है चारू सिन्हा। ये पहली बार ऐसा हो रहा है कि जब सीआरपीएफ में आईजी की पोस्ट पर, वो भी श्रीनगर टेरर हिट एरिया में, जो कोई पहली फीमेल आईपीएस ऑफिसर को एज अ आईजी अपॉइंट किया जा रहा है सीआरपीएफ में, तो वो है कौन? चारू सिन्हा। चारू सिन्हा है जो फर्स्ट फीमेल आईपीएस ऑफिसर है जो अपॉइंट की गई है CRPF inspector general in terror hit Srinagar में। Next is which state government is to set up India first international women's trade centre? तो केरल सरकार है जो इंडिया में ऐसा पहला first international women's trade centre खोलने जा रहा है, तो कहाँ पर खोलने जा रहा है? केरल में, केरल के कोच्चि में। Next is when was Umang launched? तो उमंग जो एक गवर्नमेंट पोर्टल था, सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट ने मिलकर इसको लॉन्च किया था 2017 में। तो यहाँ पर उमंग का फुल फॉर्म क्या है? Unified mobile application for new age governance. जो भी न्यू एज गवर्नेंस, जो भी डिपार्टमेंट रहेंगी, यूटिलिटी सर्विसेज रहेंगी, लोकल बॉडीज रहेंगी, स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल की, प्राइवेट की, सभी के लिए है जो उमंग पोर्टल लॉन्च किया गया था 23 नवंबर 2017 को। Next is which nation has committed development assistant loan worth rupees 3500 crore to India? 3500 crore रुपए का लोन देने के लिए किस नेशन ने, किस देश ने कमिटमेंट किया है? ऑप्शन है यहाँ पर रसिया, जापान, जर्मनी और ऑस्ट्रेलिया। तो यहाँ पर जापान ने कमिटमेंट किया है कि वो इंडिया के लिए 3500 करोड़ रुपए का है जो लोन देगा, जो कोविड-19 क्राइसिस है, इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट के लिए जापान क्या करेगा? डेवलपमेंट असिस्टेंट लोन देगा 3500 करोड़ रुपए इंडिया के लिए। Next is the world largest solar tree has been installed in which state? हाल ही में अभी विश्व का सबसे लार्जेस्ट सोलर ट्री है जो कहाँ पर इंस्टॉल किया गया है इंडिया के? ऑप्शन है यहाँ पर वेस्ट बंगाल, झारखंड, छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश। तो वर्ल्ड का लार्जेस्ट सोलर ट्री की बात की जा रही है यहाँ पर, तो विश्व के सबसे लार्जेस्ट सोलर ट्री को इंस्टॉल कहाँ किया गया है? इंडिया के वेस्ट बंगाल में, पश्चिम बंगाल में इसको है जो इंस्टॉल किया गया है।
World largest solar tree at its residential colony जो दुर्गापुर में है वेस्ट बंगाल में, वहाँ पर इसके लिए CSIR और CMERI ने क्या किया, एक सेटअप बनाया है जिसमें 11.5 किलोवाट के हिसाब से जो कैपेसिटी रहेगी इसकी, इस कैपेसिटी से इसके लिए सोलार ट्री को इंस्टॉल किया गया और विश्व का सबसे लार्जेस्ट सोलार ट्री रहेगा। Next is which international bank will invest euro 650 million for construction of Kanpur first city metro line. तो अभी किस इंटरनेशनल बैंक ने कहा है कि वो 650 यूरो मिलियन है जो कंस्ट्रक्शन के लिए देगा कानपुर में जो फर्स्ट सिटी मेट्रो बनाई जानी है उसके लिए। तो ऑप्शन है यहाँ पर WB, ADB, EIB और AIIB। तो हाल ही में अनाउंसमेंट की है कि जो EIB bank है, यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक है, ये इन्वेस्ट करेगी 650 मिलियन यूरो, यहाँ पर डॉलर नहीं है यूरो है। तो यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक EIB ने कहा है कि वो 650 मिलियन यूरो इन्वेस्ट करेगी जो कानपुर में फर्स्ट सिटी मेट्रो लाइन लगाई जानी है। तो इसका जो क्या फ़ायदा मिलेगा, 3 मिलियन लोग हैं कानपुर सिटी के, उनके लिए फास्ट और अफोर्डेबल प्राइस पर पब्लिक ट्रांसपोर्ट है जो मिलेगा। सो गाइज ये थे आज के 31 अगस्त से लेकर 1 सितंबर तक के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे एज अ क्वेश्चन मैंने आपको बताया। सो I hope आपके लिए वीडियो अच्छा लगा हो। Thank you for watching us, bye bye, good night.